Our dining table के पिछले एपिसोड में हमने देखा मिनोरू अपनी फीलिंग्स को कन्फेस करता है, यूताका उसे कुछ कह नहीं पाता। इसकी वजह से मिनोरू समझता है कि यूताका अनकंफर्टेबल है। वो एक दूसरे से कांटेक्ट कट कर देते हैं। ये एपिसोड में साल का लास्ट दिन होता है। यूताका की ऑफिस में सब एक दूसरे को विश करते हैं कि होप तुम्हारा अगला साल अच्छा हो। यूताका मिनोरू के बारे में सोच रहा होता है, उसने कैसे उसका हाथ लिया था और उसे कहा था कि इसके बाद वो जैसे थे वैसे हो जाएंगे। यूताका का वॉइस ओवर आता है, मिनोरू ने मुझे फिर कांटेक्ट नहीं किया, ये साल भी ख़त्म होने आया। यूताका और रे कॉफ़ी पी रहे होते हैं। रे पूछती है, तुम्हारा साल कैसा रहा? यूताका कहता है, मेरा बहुत सारी चीज़ें हुई इस साल, बहुत सारी। तुम्हारा क्या? रे कहती है, मुझे भी इस साल बहुत सारी चीज़ें हैं जिसके बारे में मुझे सोचना है। यूताका पूछता है, सोचना है? रे कहती है, हाँ, मेरे बॉयफ्रेंड के बारे में। यूताका कहता है, ऐसा है। रे कहती है, अभी तो मुझे ऐसा लगता है कि सब कुछ फेंक देना चाहिए, पर वो तो भी मेरे लिए बहुत इम्पोर्टेंट है, और क्योंकि वो इम्पोर्टेंट है तो आगे कुछ भी हो जाए मुझे ये हेड ऑन ही फेस करना होगा, है ना? मुझे ऐसा करना नहीं पसंद, पर अगर हम बात नहीं करेंगे तो हम आगे कैसे बढ़ेंगे? रे उसे हैप्पी न्यू ईयर विश करती है। उसके जाने के बाद यूताका अपनी सोच में खोया होता है। वो यूकी का मैसेज देखता है, तुम न्यू ईयर्स ईव के लिए आ रहे हो? मिनोरू के घर पे ताने पूछता है, मिनोरू न्यू ईयर आ गया ना? मिनोरू कहता है, नहीं। ताने पूछता है, युकाता कब आ रहा है? उसने प्रॉमिस किया था कि हम मंदिर साथ जाएंगे। थोड़ी देर के लिए मिनोरू कुछ नहीं कहता तो ताने उसे बुलाता है। कुछ देर के लिए तो भी मिनोरू कुछ नहीं कहता। फिर वो कहता है, ताने चांद। ताने कंफ्यूज होता है, उसने चांद क्यों यूज़ किया? मिनोरू कहता है, शायद हम न्यू ईयर्स डे को युताका के साथ मंदिर नहीं जा पाएंगे। ताने पूछता है, ए क्यों? मिनोरू कहता है, शायद हम जैसे थे वैसे नहीं हो सकते। ताने कहता है, नहीं नहीं नहीं। फिर ताने देखता है कि मिनोरू अपसेट है। वो पूछता है, तुमने युकाता के साथ फाइट की? वो मिनोरू को पीछे से हग करता है, मैं तुम्हारे साथ आऊँगा उससे माफ़ी मांगने। युताका अपनी फैमिली के घर पे जाता है। वहाँ पे सिर्फ यूकी होता है। वो कहता है, मॉम और डैड कुछ चीज़ें खरीदने गए हैं। युताका नर्वसली पूछता है, ऐसा है? यूकी कहता है, अंदर आओ। वो लिविंग रूम में बैठते हैं। यूकी कहता है, तुम काफ़ी टाइम से घर नहीं आए। युताका कहता है, ओह हाँ। यूकी कहता है, तुम कभी कभी ही आते हो। युताका सॉरी कहता है। यूकी कहता है, तुम्हें पता है तुम इतनी माफ़ी मांगते हो कि ये तुम्हारी आदत हो चुकी है। युताका कंफ्यूज्ड होता है। यूकी कहता है, मुझे नहीं पता क्यों, पर तुम यहाँ आए हो तब से सॉरी ही बोल रहे हो। थोड़ी देर के बाद युताका कहता है, क्योंकि मुझे हमेशा ऐसा ही लगा है, जब से मैं यहाँ रहने आया हूँ मुझे हमेशा ही ऐसा लगा है तुम्हारी फैमिली लेने के लिए।
पर फाइनली मुझे अपनी जगह मिल गई है। वो मिनोरू के फैमिली के बारे में बात करता है। फिर वो कहता है तो मैं अब तुम्हारे रास्ते में नहीं रहूँगा, चिंता मत करो। यूकी पूछता है, तुम्हारी जगह? थोड़ी देर के बाद वो कहता है, तुम्हें लगता है कि तुम कोई परेशानी थे, इसलिए तुम यहाँ से दूर रहते हो। यूताका कुछ नहीं कहता। यूकी कहता है, यू इडियट. यूताका कंफ्यूज होता है। यूकी एक्सप्लेन करता है, ये आधा सच है। जब तुम पहले पहले आए थे, अपने घर में कोई स्ट्रेंजर को रखना मुझे बहुत इरिटेटिंग लगता था और मैं भी बहुत यंग था। पर हम फ्लैशबैक देखते हैं जिसमें यूकी यूताका को उसके साथ खेलने के लिए बुलाता है, पर यूकाता वहाँ से चला जाता है। प्रेजेंट में यूकी कहता है, तुम ऐसा नहीं करते थे जैसे तुम ये फैमिली का हिस्सा ही नहीं हो, इसीलिए इम्पोर्टेंट दिनों को तो तुम्हें यहाँ होना चाहिए। मॉम और डैड को कुछ नहीं करना है तो वो बहुत पुशी नहीं है। ये जगह तुम्हारा भी घर है। उनके पेरेंट्स आते हैं, वो चाय बनाता है। मॉम यूताका को पूछती है, कैसे हो, सब कुछ ठीक है? यूताका कहता है, वेल कुछ दिन पहले मैंने ओवर टाइम किया था तो मैं बीमार हो गया था। डैड पूछते हैं, ये सीरियस था? यूताका कहता है, नहीं, मैं सिर्फ थक गया था। मॉम हंसती है, पहले जब तुम बीमार होते थे और पूरा दिन बेड में रहते थे, यूकी पूरी रात तुम्हारा ध्यान रखता था। यूताका को याद आता है कि उसने जो सपने में देखा था वो एक्चुअली में सच में यूकी उसका हेड पैट कर रहा था। यूताका चलते चलते घर जा रहा होता है। वो एकदम रुक के अपना हाथ अपने हार्ट के ऊपर रखता है, फिर वो दौड़ने लगता है। मिनोरू के घर पे डैड और मिनोरू बात कर रहे होते हैं। डैड कहते हैं, ये साल तुम बहुत मुस्कुराए हो, I guess ये युकाता की वजह से है। यूताका घर पे आता था और वीकेंड्स को बहुत लाइवली बना देता था और उसकी वजह से ही तुम्हें अब खाना बनाना आता है। तुम्हें इतना खुश देख के मैं भी बहुत खुश था। कुछ हुआ है तुम्हारे और यूताका के बीच में? मिनोरू कुछ नहीं कहता। डैड कहते हैं, मुझे नहीं पता कि क्या हुआ, पर तुम्हें लगता है कि ऐसे मुंह बना के बैठे रहना अच्छा आइडिया है। मिनोरू कन्फेस करता है, मुझे सिर्फ नहीं पता कि मैं उसके सामने कैसे एक्ट करूं। डैड खड़े हो जाते हैं, मेरा सन कितना वीक है, तुम्हें याद नहीं है तुम्हारी मॉम क्या कहती थी? कुछ करने के बाद रिग्रेट करना और कुछ ना करने के बाद रिग्रेट करना, उन दोनों में दूसरा वाला ज़्यादा पेनफुल है। मिनोरू कहता है, I guess. Dad उसे कॉलर से पकड़ के खड़ा करते हैं और उसे रूम के बाहर फेंक देते हैं। वो जैकेट उसकी ओर फेंकते हैं और कहते हैं, ये साल का स्टेन यही साल में क्लीन होना चाहिए। मिनोरू थोड़ा सोचने के बाद कहता है, थैंक यू डैड, और वो दौड़ता है। वो उसके घर के बाहर निकला ही होता है तब यूताका उसके सामने आता है। वो दोनों पार्क में जाते हैं। मिनोरू उसे बंस देता है और वो थोड़ी देर के लिए सिर्फ बंस खाते हैं। यूताका कहता है, मुझे तुम्हें कुछ बताना है, मैंने अपनी फैमिली से बात की। वो पॉज हो जाता है तो मिनोरू कहता है, ओके तुम ठीक हो? यूताका कहता है, हाँ अब मैं फ़ाइन हूँ। मिनोरू कहता है, यह अच्छा है। थोड़ी देर के बाद यूताका कहता है, तुम्हें पता है जब मैं तुम्हें पहली बार मिला था मुझे लगा कि तुम बहुत स्कैरी हो। मिनोरू सरप्राइज्ड होता है। मैं? यूताका कहता है, हाँ एक्चुअली मैं उस दिन राइस बॉल्स बनाने के लिए इसी वजह से आया था। मिनोरू कहता है, हाँ सच में? यूताका कहता है, लेकिन मुझे पता है कि ये एक अच्छी चीज़ थी, तुम ही ने मुझे चेंज किया है। तुम दोनों को मिलने के बाद साथ खाना, मुझे नहीं पता कब से, पर तुम्हारे साथ मुझे बहुत कंफर्टेबल लगता है। अगर वो तुम हो तो मैं अपनी सारी स्टोरीज़ बताना चाहता हूँ। मुझे ऐसा लगा कि ये मेरा घर है। मिनोरू कहता है, तो तुम ऐसा सोचते हो? यूताका कहता है, इसीलिए मुझे इसके बारे में फेस टू फेस बात करनी थी। तुमने कहा कि तुम मुझे लाइक करते हो। मिनोरू कहता है, हाँ। यूताका कहता है, उस टाइम पे मैं एक्चुअली कहने वाला था कि मैं तुम्हें भी लाइक करता हूँ, लेकिन वो आगे कुछ कह नहीं पाता। एकदम से मिनोरू खड़ा हो जाता है। सॉरी, मुझे लगता है मैंने तुम्हें अनकंफर्टेबल किया। यूताका कहता है, ऐसा नहीं है, मैं सिर्फ कह नहीं सकता। मिनोरू कहता है, मैंने तुम्हें पहले कहा ना, हम जैसे थे वैसे हो सकते हैं, मैं तुम्हारी फीलिंग समझ गया। यूताका कहता है, नहीं, तुम मेरी फीलिंग्स बिल्कुल भी नहीं समझे हो। मिनोरू कंफ्यूज होता है, मैं नहीं समझा, तुमने अभी। यूताका खड़ा होता है और उसके पास आता है, तुम मेरे लिए बहुत इम्पोर्टेंट हो, इतने ज़्यादा कि लाइक वर्ड काफ़ी नहीं है। तो वो अपनी हिम्मत जुटा के कहता है, तुम मुझे टच कर सकते हो। वो मिनोरू का हाथ अपने हाथ में लेता है और कहता है, देखा, इट्स फाइन, इसके बाद भी मैं तुम्हारे साथ रहना चाहता हूँ। मिनोरू इतना खुश होता है कि वो यूताका को हग करता है। यूताका का वॉइस ओवर आता है, मेरा हार्ट इतना लाउड है अभी, ऐसा लगता है कि मैं अपना दिल एक नई तरीके से इस्तेमाल करना सीख रहा हूँ। मिनोरू यूताका को किस करने आता है, वो हेजिटेट करता है, फिर वो स्माइल करता है और वो किस करते हैं। एक बेल बजती है और वो दोनों अलग हो जाते हैं। फिर वो दोनों हंसने लगते हैं। मिनोरू कहता है, ये तो बिल्कुल भी रोमांटिक नहीं है। यूताका कहता है, मैंने क्रिसमस के लिए सुना है, पर last night of the year के लिए। वो और हंसते हैं। मिनोरू उसका हाथ अपने हाथ में लेता है। अब से ये पहले जैसा नहीं हो सकता, क्या ये ठीक है? यूताका नोट करता है, हाँ। फिर मिनोरू मुस्कुरा के कहता है, ये मीट बन फ्लेवर का था। यूताका कंफ्यूज होता है, क्या? मिनोरू अपने लिप्स पे पॉइंट करता है और यूताका शर्मा जाता है। न्यू ईयर्स के लिए वो मंदिर जाते हैं। ताने यूताका को पूछता है, ए युकाता, तुमने भगवान से क्या मांगा?
यूताका कहता है, मेरी फैमिली की हेल्थ और सेफ्टी। ताने पूछता है, हेल्थ सेफ? यूताका कहता है, आई होप कि कोई बीमार नहीं हो जाता और I wish कि अगले साल भी हम ये कर पाए। ताने कहता है, मैंने मांगा कि मैं स्कूल की रनिंग रेस में फर्स्ट आ जाऊँ। यूताका कहता है, तुम्हें डेफिनेटली मिलेगा। मिनोरू उनको बात करते हुए देख रहा होता है। फिर वो उनके लिए स्वीट साके लाता है, जो ऐसा अल्कोहल होता है जो छोटे बच्चे भी पी सकते हैं। यूताका मिनोरू को कहता है, तुम बीन्स नहीं खाने वाले? मिनोरू कहता है, नहीं, तुम दोनों को देख के ही मैं फुल हूँ। वो यूताका के हाथ पे अपना हाथ रखता है, मैं बहुत ही खुश हूँ। वो यूताका की ओर देखता है और कहता है, मैं बहुत खुश हूँ। फिर वो थोड़ी देर के बाद कहता है, मैं इतना खुश हूँ कि मुझे डर लगता है। यूताका पूछता है, डर लगता है? मिनोरू कहता है, हाँ। यूताका ऑफिस की गैदरिंग पे जाता है। सब लोग सरप्राइज होते हैं उसे देख के। अरे कहती है, तुम बहुत चेंज हो गए हो। यूताका पूछता है, सच में? रे कहती है, हाँ, तुम ब्राइटर लगते हो। यूताका कहता है, किसी ने मुझे चेंज कर दिया। रे पूछती है, तुम्हारा मतलब तुम किसी को डेट कर रहे हो? यूताका एकदम से कहता है, नहीं। रे हंसती है, तुम्हें रीड करना बहुत ईजी है, ये अच्छा है, आई होप मुझे भी ऐसा कुछ मिले। यूताका कहता है, तुम्हारा मतलब तुम्हारा बॉयफ्रेंड? रे नॉड करती है, हाँ, हमने डायरेक्टली बात कर ली और ब्रेकअप कर लिया। ये मैं एक्सेप्ट कर सकती हूँ, पर वापस फ्रेंड्स बनना नहीं। सच कहूँ तो अब मैं कितनी लोनली हूँ। यूताका सोचता है, अगर हमारा ब्रेकअप होता है, जब टाइम आएगा, क्या मैं ये सहन कर पाऊँगा? और यहाँ पे our dining table का नाइन्थ एपिसोड ख़त्म होता है। थैंक यू मेरा वीडियो देखने के लिए। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा। ये वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मैं आपको अगले वीडियो में मिलूंगी, तब तक के लिए बाय बाय।